हलो एवरिवन आई जोती वेलकम यू आलाउं डूर डाई फॉर इस्टेडी चैनल आज हम लोग करने वाले हैं क्लास फर्स एंसी रटी इंग्लिश बुक से यूनिट टैन का चैप्टर वन फ्लाइंग मैन तो चलिए इसको देख लेते हैं groups ए the poem aloud flying man flying man up in the sky where are you going to flying so high flying man flying man up in the sky where are you going to flying so high over the mountains and over the sea Flying men, flying men Can't you take me? Over the mountains and over the sea Flying men, flying men Can't you take me? इस बोयम में जो बच्चा है ये फ्लाइंग में से बात कर रहा है अब फ्लाइंग क्या होता है? फ्लाइंग होता है To move, throw air with wings यानि अपने पंकों की सहाइता से हवा में move करना लेकिन जो फ्लाइंग में होता है क्या उसके पंक होते हैं? नहीं होते ना फिर भी वो उड़ता है क्या आप किसी फ्लाइंग में को जानते हैं? येस सब बच्चे जानते हैं बैट मैं को, सुपर मैं को आइरन मैन को थोर को और फ्लाइंग जट इसके अलावा शक्तिमान वो गोल गोल घूंके कहीं भी उड़कर पहुँच जाता है और क्रिश, क्रिश को तो सब भी जानते हैं अगर इसके अलावा आप किसी और ऐसे फ्लाइंग में को जानते हैं तो उसका ने मुझे कमेंड बॉक्स में लिकर जरूर बताना ठीक है? तो देखें यहाँ पर यह जो बच्चा है इसके सामने फ्लाइंग में आ गए हैं तो यह फ्लाइंग में से क्या कह रहे हैं? फ्लाइंग में से कह रहे हैं फ्लाइंग में से कह रहा है flying man flying man आस्मान में इतना उपर इतना उपर उड़कर आप कहां जा रहे हो over the mountains and over the sea आप तो mountain के उपर से भी जाते हो और sea के उपर से भी जाते हो mountains कहते हैं पहाडों को और sea कहते हैं समुंद्र को आप तो पहाडों के उपर से भी जाते हो और समुंद्र के उपर से भी जाते हो तो कहता है कि फ्लाइंग मैन फ्लाइंग मैन can't you take me, तुम मुझे अपने साथ क्यों नहीं ले चलते तो ये बच्चा वीश कर रहा है और उसको कह रहा है फ्लाइंग मैन को कि तुम तो हर जगा जा सकते हो माम्टेन के उपर से भी जा सकते हो समुद्र के उपर से भी जा सकते हो तो तुम मुझे भी अपने साथ क्यों नहीं ले जा सकते अब ही हम देखेंगे इसके new words को flying means होता है to move through air with wings यानि अपने पंखो की सहाथा से हवा में उड़ना high means होता है oochah greater than usual in amount next है man man माने होता है an adult male human being mountains a rocky earth surface that is higher than a hill sea, sea कहते है समुद्र को a large body of salt water next is take take means होता है to carry यानि लेना यहाँ पर ले जाने से meaning आया है कि ले जाना let's read the mountains are high mountains ऊचे होते है the birds are flying in the sky bird कहां उड़ रही है आसमान में उड़ रही है bird आसमान में उड़ रही है bird पक्षियों को कहते है तो पक्षि आसमान में उड़ रहे है next is reading is fun अब हम करेंगे इसके question answers को तो चलिए इसको देखते है first question is here where does the flying man go flying man कहां जाता है answer है the flying man goes over the mountains and over the sea next question is here what does the child want to do child क्या करना चाहता है the child wants to fly with the flying man जो बच्चा है वो flying man के साथ उड़ना चाहता है let's talk आए बात करते हैं can you guess who the flying man is क्या आप guess कर सकते हैं flying man कौन है choose your answer अपना answer चूज करेंगे the flying man is superman the flying man is a pilot the flying man is an astronaut flying man is batman आपको जो सही लगता है आप उसके बारे में बताएंगे कि आपको क्या लगता है flying man superman होता है flying man pilot होता है flying man एक astronaut होता है या flying man batman होता है तो आपको क्या बताना है जैसे हम example के लिए ऐसे लिख सकते है according to me the flying man is superman he always helps people in need he is very powerful and can fly at a high speed he always wears a superman suit according to me flying man is a superman वो हमेशा तूसरे लोगों की जिनको मदद की आवशकता होती है उनकी help करता है जिनको help की जरूरत होती है तो वो उनकी help करता है जरूरत के समय वो एक powerful होता है और वो high speed से उड़ सकता है उसके अलावा वो क्या करता है वो हमेशा एक superman suit पहनता है जैसे कि आप picture में देख सकते हैं और यहां पर भी जो picture दिखाई गई है उसमें भी उसने एक suit पैना हुआ है लेट्स शेयर वो शीन एन एरोप्लेइन क्या आपने कभी एरोप्लेइन देखा है तो यह आप पताएंगे कि आपने एरोप्लेइन देखा है कि नहीं देखा है कि आप प्लाइज जो पैलेट है और एक एरोप्लेइन उड़ा रहे हैं उसमें कौस्चन क्या है उसमें लिखा है कि वट विल यूंसी आउटसाइड यूर एरोप्लेइन दूरिंग देचा नाइट आप अगर एक पाइलेट है और आप दिन के समय ऐरो प्लेन में क्या देखेंगे और रात के समय आप क्या देखेंगे तो आपको पता ही है कि अगर डेटाइम होगा तो आप क्या देख सकते हैं बर्ड देखेंगे क्लाउड देखेंगे स्काय में हना तो आप इसको कैसे लिख and moon from the aeroplane next question is here what will you see inside your aeroplane aap aeroplane ke ander kya dekhenge to aeroplane ke ander korn hota hai passenger hoote hai aur air hostess oti hai to aap kaise likhenge I will see passengers and air hostess inside the aeroplane aap kya karna hai say aloud aap is ko jor se boolenge mug move mum mother mud waste wave view van vote wave wall wax wind why not nip knee knit not which word in the box sounds like hi isme se konsa word box me se aisa hai jiski hi jaisi sound ho raha hai to aap isko dhyan se dhekhenge isme dhekhenge to ye word joh hai ye kiasse pronounce kar raha hai hai why to rhyme kya hai hai ka rhyme kya hai isme why next dhekhenge which word rhymes with me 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 ke sath koon sa aisa word hai joh rhyme kar raha hai toh me ke sath joh word rhyme kar raha hai woh hai knee me knee k n e e what shall i be when I grow up match the following a person who sails a ship us ko kya bolte hai joh person ship ko chalata hai sail karta hai us ko bolte hai a seller isko match it karna hai a person who flies a spaceship that is an astronaut next is a person who draws or paints that is an artist next taking a a person who makes sick people well a doctor a person who brings letters a postman a person who grows crops a farmer a person who makes clothes a tailor a person who works in school a teacher a person who checks teeth a dentist a person who flies an aeroplane a pilot a person who flies an aeroplane a pilot a person who flies an aeroplane a pilot a person does a person who flies a person who flies an aeroplane a person who flies a person who